कपास की बढ़ती कीमतों से परेशान उद्योग। बढ़ती कपास की कीमतों से जहाँ एक तरफ किसानों को राहत है तो वहीं दूसरी ओर स्पिनिंग और वेइंग इंडस्ट्रीज के लिए बढ़ती कीमतें चिंता का कारण बन गई हैं। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार की तुलना में घरेलू कपास की मौजूदा कम कीमतें कताई और बुनाई उद्योग पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकती हैं। उद्योग जानकारों का कहना है कि इसका कताई और बुनाई उद्योग पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, जिसे कुछ महीनों के बाद कच्चे माल की कम उपलब्धता और कपास की ऊंची कीमतों का खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। स्पिनर्स एसोसिएशन ऑफ गुजरात के अध्यक्ष सोरिन पारिख ने कहा है कि कपास की कम कीमतों के कारण वित्तीय वर्ष 2024 के लिए कपास का निर्यात पिछले सीजन के 14 लाख गांठ की तुलना में 24 से 25 लाख गांठ तक पहुंच सकता है। यह अधिक निर्यात कताई इकाइयों पर बुरा असर डाल सकता है। हालांकि इससे किसानों को कुछ राहत मिल सकती है और मई महीने के बाद ज़्यादातर तस्वीर साफ हो पाएगी। पहले से ही अपनी कुल क्षमता से नीचे काम कर रही कताई इकाइयों को स्थापित उत्पादन क्षमता में और कटौती करनी होगी, जिससे उनको नुकसान होगा। वहीं कताई इकाइयों का मुनाफा कपास की कीमतों पर ही निर्भर करेगा, जिनमें पहले से ही उतार चढ़ाव शुरू हो चुका है। फरवरी महीने के भीतर कपास की कीमतें इस महीने की शुरुआत में पचपन हजार रुपये प्रति कैंडी से उछलकर अट्ठावन हजार रुपये प्रति कैंडी पर पहुंच गई हैं। इसके अलावा पिछले कुछ महीनों में यान की कीमत में भी लगभग बीस रुपये किलो की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। कपड़ा जगत से जुड़े लोगों का कहना है कि कपास की कम कीमतें और भारत से अधिक कपास निर्यात कुछ हितधारकों के लिए फायदेमंद हो सकता है, लेकिन कताई इकाइयों को गंभीर चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कताई इकाइयों के सर्वोत्तम ढंग से क्रियाशील होने के लिए यह जरूरी है कि वैश्विक मांग बढ़े, ताकि अधिक निर्यात के कारण कपास की कीमत में बदलाव को कपड़ों द्वारा अवशोषित किया जा सके और धागे की कीमत तदनुसार बढ़ाई जा सके। उद्योग जगत से जुड़े लोगों का ये भी कहना है कि विभिन्न घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय चुनौतियां जैसे बाजार की मांग में कमी, सप्लाई की गतिशीलता, इसमें ब्राजील को छोड़कर हर कपास खिलाड़ी के पास वित्तीय वर्ष 2024 के लिए कपास की मात्रा कम है और बाहरी कारक लाल सागर संकट, भू राजनीतिक संकट, मध्य पूर्व और रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध आने वाले महीनों में उद्योग में मांग पर पड़ने वाले प्रभाव को लेकर चिंता पैदा कर रहे हैं। उद्योग की मौजूदा स्थिति पर टिप्पणी करते हुए इंडस्ट्री का कहना है कि हम मानते हैं कि सबसे बुरा दौर हम पीछे छोड़ आए हैं। अमेरिकी बाजार के संकेतक जो भारतीय कपास व्यवसाय को संचालित करते हैं वो आशाजनक दिखाई दे रहे हैं और हम सब उसी पर अपनी उम्मीदें लगाए बैठे हैं। Bureau report, market times TV.